नमस्ते बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा पांचवी विषय हिंदी हिंदी विषय में दूसरी इकाई हमारी शुरू हो गई है। दूसरी इकाई में ये चौथा पाठ है, क्या तुम जानते हो? बच्चों, इस पाठ में हमें बहुत सारी ज्ञानपद जानकारी दी गई है। आप सब इस जानकारियों को पढ़ो और याद करो, ठीक है? तो चलो हम पढ़ते हैं। राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय हैं। बच्चों, अंतरिक्ष में कई देशों के लोग गए हैं, लेकिन हमारे भारत में राकेश शर्मा ये अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे प्रथम भारतीय हैं। दूसरा, चीता सबसे तेज दौड़ने वाला प्राणी है। सब प्राणी दौड़ते हैं बच्चों, लेकिन उसमें जो चीता है वो सबसे तेज दौड़ता है। तीसरा, मानसरोवर सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित प्राकृतिक सरोवर है। जो मानसरोवर है ना बच्चों, ये बहुत ऊंचाई पर स्थित प्राकृतिक सरोवर है। चौथा, ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। पांचवा, सूर्य प्रकाश शरीर में उपस्थित विटामिन डी को सक्रिय करने का प्रा-, प्राकृतिक माध्यम है। जो जो सूर्य प्रकाश होता है ना बच्चों, हमें सूर्य के प्रकाश में सुबह थोड़ा देर तो जरूर बैठना चाहिए, उससे हमें विटामिन डी मिलता है। एशिया संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है। सातवां, शून्य का आविष्कार भारत में हुआ। आठवां, संस्कृत को भारतीय भाषाओं की जननी कहा जाता है। नौवां, विश्व भर में डाकघरों की सबसे अधिक संख्या भारत में है। भारत संसार का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। बच्चों, ये जो बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है, इन सारी जानकारियों को आपको याद करना है। परीक्षा में प्रश्न भी आते हैं, तो बच्चों इस इसके ऊपर मैंने कुछ प्रश्न बनाए हैं, मैं आपको प्रश्न दिखाती हूँ। तो चलो बच्चों, हम पाठ चार क्या तुम जानते हो, इसके प्रश्न उत्तर देखते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है बच्चों, राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले कौन से भारतीय हैं? तो उत्तर है, राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय है।
हमारा दूसरा प्रश्न है, तेज दौड़ने वाले प्राणियों में चीते को किस स्थान पर माना जाता है? तो उत्तर है, तेज दौड़ने वाले प्राणियों में चीते को प्रथम स्थान पर माना जाता है। अब हमारा तीसरा प्रश्न है, मानसरोवर सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित कैसा सरोवर है? तो मानसरोवर सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित प्राकृतिक सरोवर है। चौथा, ध्यानचंद को हॉकी का क्या कहा जाता है? तो उत्तर है, ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। पांचवा प्रश्न बच्चों, सूर्य प्रकाश शरीर में उपस्थित विटामिन डी को सक्रिय करने का कौन सा साधन है? तो इसका उत्तर है बच्चों, सूर्य प्रकाश शरीर में उपस्थित विटामिन डी को सक्रिय करने का प्राकृतिक साधन है। प्रश्न छठा, एशिया संसार का सबसे बड़ा क्या है? तो इसका उत्तर है, एशिया संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है। प्रश्न सातवां, अंकों में से किस अंक का आविष्कार भारत में हुआ? इसका उत्तर है बच्चों, अंकों में से शून्य अंक का आविष्कार भारत में हुआ। आगे देखते हैं बच्चों, आठवां प्रश्न, संस्कृत को कहाँ की भाषाओं की जननी कहा जाता है? इसका उत्तर है, संस्कृत को भारत की भाषाओं की जननी कहा जाता है। प्रश्न नौवां, डाकघरों की संख्या के मामले में विश्व भर में भारत का कौन सा स्थान है? इसका उत्तर है, डाकघरों की संख्या के मामले में विश्व भर में भारत का पहला स्थान है। हमारा दसवां प्रश्न, भारत संसार का कैसा लोकतंत्र है? इसका उत्तर, भारत संसार का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। तो बच्चे बच्चों ये जो दस प्रश्न मैंने आपको बताए हैं, इसके उत्तर आप लोग याद करिए। और ये जो जानकारी है ना, ये बहुत अच्छी जानकारी है। इस जानकारी को आप याद रखिए सदैव। परीक्षा में इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं।
ठीक है बच्चों, तो बच्चों यहाँ तक मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले रहे हैं। जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो वैसे आपके दोस्त भी पढ़ाई कर रहे हैं, क्योंकि बच्चों अभी स्कूल नहीं खुला है, कब खुलेगा ये हमें पता नहीं है, शायद जनवरी तक खुल जाए। ठीक है बच्चों, और अगर आप मेरी पाठशाला रोज़ देखते हो लेकिन आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे पाठशाला को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो घंटे का चित्र है उसे ऑन कर दीजिए, ताकि मैं जो भी पाठशाला डालूँ वो सबसे पहले आपको मिले और आप अपनी पढ़ाई पूरी कर सको। ठीक है बच्चों, तो एक बार आप लोगों का धन्यवाद। बाय बाय बच्चों।